हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत बढ़िया होंगे। मैं K R Saini, KR EDUCATION पे आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, rpf और आरपीएसएफ की वैकेंसी आ चुकी है, notification आ गया है। और पिछली जो भर्ती थी 2018-19 के अंदर जो rpf si और rpf constable की वैकेंसी आई थी, और इस बार जो notification आया है इसमें तीन चार बड़े बदलाव, मुख्य बदलाव मेरे को देखने को मिले। जैसा कि मैंने दोनों notification का यहाँ पे एनालिसिस किया है और ये तीन बड़े बदलाव कौन कौन से हैं मैं आप सभी लोगों के सामने रखूंगा। साथ ही इस बार जो notification आया उसमें Zone वाइज वैकेंसी का data गायब है। तो अब जो है आपकी cut off कैसे बनेगी, आपका Exam कहाँ होगा, Posting कहाँ होगी, सारा कुछ यहाँ पे चेंज हो जाता है एक तरीके से। अगर Zone Wise Data यहाँ पे दिया होता है तो zone हिसाब से आपकी वैकेंसी भर हो जाती, तो उसमें बात अलग थी। और अब जो है सबका मिक्सअप Exam होगा, तो आपका Exam center कहाँ आएगा, Posting आपको कहाँ मिल सकती है, कैसे तय होगा कि rpf मिलेगा या आरपीएसएफ मिलेगा, इन सब के रिगार्डिंग इस वीडियो में बात करने वाले हैं। फॉर्म भरने से पहले ज़रूर से ज़रूर इस वीडियो को एक बार देखिएगा। और साथ दोस्तों आप सभी लोगों को बताना चाहूँगा कि अगर आप rpf si और CONSTABLE की तैयारी कर रहे हैं तो आप प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर है वो बहुत बेहद ज़रूरी है। तो एसआई की तैयारी के लिए आप जो एसआई के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है जो कि 23 सेट इसमें अवेलेबल है जो कि पिछले सालों के, तो इनको आप प्रिफेर कर सकते हैं। इसमें आपको एनालिसिस भी दिया हुआ हर क्वेश्चन का। इसके बाद में सब इंस्पेक्टर की, इसको करने के बाद में आप प्रैक्टिस वर्क बुक लगाइए, इसमें 22 सेट है, 2024 का new एडिशन है, किरण पब्लिकेशन की बुक है, इसको आप प्रिफेर कर सकते हैं। कांस्टेबल वाले भाई लोग, जिसमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है आपके 41 सेट है और 2024 का new एडिशन है और हर क्वेश्चन का डिटेल से एनालिसिस दिया हुआ है। तो ये जो है बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं किसी भी Exam की तैयारी करने के लिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर। तो आप इन तीनों बुक को प्रिपेयर कर सकते हैं, एसआई वाले भाई इन दोनों बुक्स को और कांस्टेबल वाले भाई इस बुक को प्रिपेयर करके आपकी तैयारी को बेहतर बना दे बना सकते हैं, नई दिशा दे सकते हैं। इनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ऑफलाइन भाई किसी भी नियर बाई स्टोर से कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, पिछली भर्ती का मैं सबसे बड़ा बदलाव तो देखता है कि इस बार जो है आपको एज में 3 साल का जो है छूट दी गई है। पिछली भर्ती में आपके कांस्टेबल की जो एज हुआ करती थी वो 18 से 25 हुआ करती थी, इस बार आपको 18 से 28 यानी कोविड के कारण 3 साल की छूट दी गई है। बाकी कैटेगरी के हिसाब से जो ओबीसी जनरल जो भी आपको मिलता होगा वो तो अलग मिलता ही है, बाकी यहाँ पे 3 साल की छूट यहाँ पे यूआर वालों को भी दी गई है। इसके अलावा दोस्तों आपके जो एसआई है उसमें आपके 20 से 25 हुआ करती थी, इस बार 20 से 28 साल की उम्र यहाँ पे रखी गई है। अब देखिए Zone वाइज जो data है पिछली भर्ती होगा, पिछली भर्ती में यहाँ पे ऐसे ग्रुप हुआ करते थे A B C D E F, और ए ग्रुप में ये zone आते थे, बी में ये आते थे और डी में आते थे। अब इसमें आपको जो है Zone वाइज ब्यौरा दिया जाता था कि आपको जो है एक ही जो ग्रुप चेंज सेलेक्ट करना होता था। पिछली भर्ती में किसी ने फॉर्म लगाया होगा, जैसे कि एक ग्रुप उसने सेलेक्ट कर लिया तो वो बाकी के जो ग्रुप है उनसे फॉर्म नहीं भर सकता था। और इस ग्रुप की जो वैकेंसी है, जैसे कि टोटल वैकेंसी जो भी है ये 804, इन्हीं पे उसको कंप्लीट करना होता था। लेकिन इस बार ऐसा नहीं है, आपको जनरल ही Exam होगा, कॉमन यहाँ पे कोई ग्रुप नहीं होगा और आरपीएसएफ का भी कोई अलग से ग्रुप नहीं दिया गया। लेकिन इसमें कुछ फ़ायदे और कुछ नुकसान वाली बातें है। देखिए इसमें फ़ायदा तो यह है कि पहले अभी 4660 जो टोटल पोस्ट है, इनमें से आपके बयालीस सौ करीब जो आपके कांस्टेबल पोस्ट है। अब बयालीस सौ पोस्ट को इतने सारे ग्रुप में बांटते हैं तो यहाँ पे कैटेगरी वाइज अगर डिवाइड होकर आता तो 10 10 20 20 50 50 पोस्ट आपको देखने को मिलती। लेकिन अब जो है आप यहाँ पे पूरी बयालीस सौ पोस्टों के ऊपर कंप्लीट कर पाओगे, zone ये ग्रुप वाले नहीं देने की वजह से, तो बयालीस सौ पूरी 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 जो पोस्ट है इस पर आप कंप्लीट कर पाओगे।
इसके अलावा दोस्तों नुकसान वाली बात यह है कि अब जो है आपको पोस्टिंग कहीं भी दी जा सकती है। पहले ऐसा था कि अगर ए ग्रुप से अगर किसी ने चुना है तो उसको एस आर में या एस डब्ल्यू आर में एस सी आर, इन तीन ही रेलवे zone के अंदर पोस्टिंग मिलती थी। लेकिन अब जो है सेंट्रलाइज हो गया है, आपको पूरे इंडिया के अंदर कहीं भी पोस्टिंग दी जा सकती है। तो एक नुकसान वाली बात अपनी इसमें मान सकते हैं। जैसे पहले होता है कोई कोई भाई एन एफ आर वाला था, एन एफ आर वाला तो उसको पता था कि मैं एफ ग्रुप से भरूंगा या ई ग्रुप से भरूंगा तो मेरे को एन एफ आर मिल जाएगा, जो कि मेरे घर के आसपास से नज़दीक रहेगा, मेरे इलाके में रहेगा। तो अब जो ऐसा नहीं है, आपको इस बार zone वाइज कुछ नहीं दिया गया, ग्रुप वाइज कुछ नहीं दिया गया, सारा कुछ मिक्सअप फॉर्म भरा रहे हैं और सारी जो मेरिट बनेगी वो मिक्स हैप्पी बनेगी, एक ही मेरिट बनेगी। पहले जो मेरिट बना करती थी वो ए ग्रुप की अलग बनती थी, बी की अलग, सी की अलग, डी की अलग, ई की अलग, ऐसे जो है अलग अलग मेरिट आपकी बना करती थी। इस बार आपकी एक ही मेरिट बनेगी। तो टॉप के जो बयालीस सौ लोग रहेंगे कांस्टेबल के अंदर, उनका सिलेक्शन हो जाएगा। अगर सारा कुछ उनका फिजिकल मेजरमेंट वगैरह पी टी पी एम वगैरह ठीक पाया गया तो उनका जो यहाँ पे सिलेक्शन हो जाएगा, बाकी लोग यहाँ पे बाहर हो जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे दूसरी बात यह भी है कि वैकेंसी के अंदर rpf और आरपीएसएफ दोनों के ही पद है। अब rpf मिलेगा या आरपीएसएफ मिलेगा ये कैसे डिसाइड होगा, क्योंकि कई सारे दोस्त ऐसे होंगे जिनको सैलरी अच्छी खासी चाहिए होगी, जिनको घूमने फिरने का शौक है और वो चाहते हैं कि उनको आरपीएसएफ मिले। और अब जो है उनको कैसे, पहले तो ये प्रेफरेंस था कि आप इसमें एफ ग्रुप में चुनिए आपको आरपीएसएफ मिल जाएगा, लेकिन अब जो है कोई भी यहाँ पे कोई रूल मेरे को पर्टिकुलर दिखा नहीं जिसकी वजह से ये तय हो कि आपको आरपीएसएफ मिलेगा या rpf मिलेगा। तो ये चीज़ें जो है रैंडम ही यहाँ पे क्लिक होगी, ना आपसे कोई प्रेफरेंस भरवा रहे हैं फॉर्म के अंदर कि आप जो है rpf में जाना चाह रहे हो या फिर जो है आरपीएसएफ में जाना चाह रहे हो। तो ये चीज़ यहाँ पे थोड़ी क्लियर नहीं हुई है, यहाँ पे रैंडम ही आपको मिलने वाला है। और देखिए अब जो है जिसको घर के पास में पोस्टिंग चाहिए, कई सारे छात्रों का डाउट है कि हम बहुत अच्छी रैंक लाए तो हम बहुत अच्छी पढ़ाई करें तो क्या हमें घर के पास नौकरी मिल सकती है? तो बिल्कुल आपको घर के पास नौकरी मिल सकती है। यहाँ पे आपकी रैंक देखी जाएगी, आप जो है आपके अच्छे मार्क्स होंगे और आपके इलाके में आपका जो एड्रेस है उसके आसपास अगर पोस्टिंग खाली होगी, उस रीजन के अंदर पोस्टिंग खाली होगी, तो रेलवे कोशिश करता है आपको आपके रीजन में पोस्टिंग देने की। तो अगर आपको घर के आसपास या घर वाले रीजन में अगर नौकरी चाहिए तो आप अच्छी मेहनत कीजिए, अच्छी रैंक लाइए, तो आपको जो वहाँ पे मिल सकती है पोस्टिंग। इसके अलावा दोस्तों पहले जो Exam हुआ करते थे, जैसे कि एक ग्रुप किसी ने चुना होगा तो जोनल रेलवे के हिसाब से तो उसकी पोस्टिंग यहाँ पे दी जाती थी। तो यहीं पे जो है इनके Exam वगैरह भी कंडक्ट हुआ करते थे। जनरली कई सारी जगह जो है Exam ऐसे ही ग्रुप वाइज ही, जैसे कि बी ग्रुप वालों का इन्हीं भी जगह पे यहाँ पे Exam हुआ था, डी ग्रुप वालों का इन्हीं Exam पे हुआ था। तो लेकिन इस बार मिक्सअप होने की वजह से आपका Exam आपके एड्रेस जो है, जैसे कि कोई जयपुर का है कोई राजस्थान का है तो उसका जयपुर में होगा या जोधपुर में होगा, मतलब अपने इलाके में Exam होने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटीज़ यहाँ पे रहने वाली है। क्योंकि पहले जो है जोनल के हिसाब से हुआ करता था, तो उसी जोनल के हिसाब से आपके Exam हुआ करते थे, जहाँ से आप फॉर्म लगाते थे वहीं आपको Exam देने जाना होता था जनरली। लेकिन इस बार ऐसा नहीं होगा, आपका Exam आपके घर के नज़दीक नियर बाई आपका जो स्टेट वगैरह रहेगा वहीं पे रहने वाला है। इसी हिसाब से देख लीजिए आप rpf si की जो वैकेंसी आई थी पिछली बार चार सौ बावन पोस्ट थी और इस बार भी आपकी लगभग चार सौ बावन पोस्ट है। तो पहले भी आपको जो है यहाँ पे कैटेगरी zone के हिसाब से, ग्रुप के हिसाब से बांट दिया गया था आरपीएसएफ वगैरह का। तो इस बार ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिला है। पूरे notification को मैंने देखा है, उसमें कहीं भी जिक्र नहीं है कि आपको किस ग्रुप में या कहाँ कौन से zone से भरा जाएगा। पूरी वैकेंसी एक साथ होगी, पूरा की जो cut off एक साथ बनेगी, पहले जैसी अलग अलग बना करती थी और कहीं पे जो है cut off कम जाया करती थी, कहीं पे हाई रहा करती थी, लेकिन इस बार ऐसा कुछ ही नहीं है, एक ही cut off बन के यहाँ पे आएगी। तो कुछ फ़ायदे भी हैं, कुछ नुकसान भी है इनके। इन तीन चार चीज़ों के अलावा जैसे कि आपका जो से आपकी एज है, age limit है, आपके जो data है वो गायब, आपका ग्रुप वाइज इस बार वैकेंसी नहीं भरवाई जा रही है, आपका Exam center है, आपकी posting है, आपकी cut off वगैरह है, इनमें चेंजेस रहने वाला है। बाकी सारी चीज़ें यहाँ पे सेम रहने वाली है। वही प्रोसीजर है, आपका सीबीटी लगेगा, उसको क्वालिफाई करना होगा, उसके बाद में आपके पीईटी पीएमई होगा, उसके बाद में डीवी वगैरह होगा और आपको ट्रेनिंग वगैरह करवाई जाएगी। यही प्रोसीजर रहने वाला है, यही पिछली बार था, वो का वही टाइमिंग यहाँ पे रहने वाला है। नब्बे मिनट में आपको एक सौ बीस क्वेश्चन हैंडल करने हैं। वही जो है आपके जो क्राइटेरिया है कि कौन से क्वेश्चन कितने कितने क्वेश्चन कहाँ से आएंगे, पैंतीस आपके ये रहेंगे, पैंतीस रहेंगे, पचास। पिछली भर्ती में भी सेम टू सेम ऐसा ही था। तो पिछली भर्ती और अभी में कुछ भी करेक्शन नहीं किया गया, जो मैंने तीन चार चीज़ें बताई है वही यहाँ पे चेंजेस रहने वाला है। और इसमें इस बार जो है आपको कैटेगरी वाइज जरूर बताया कि कौन सी कैटेगरी से कितनी सारी वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली है। जैसे कि आप देखिए कैटेगरी वाइज के हिसाब से आप इसमें देख पाएंगे। ये देखिए आपकी जो कांस्टेबल के अंदर टोटल जो पोस्ट है उसमें आपकी यूआर की जो है चौदह सौ पचास है, एससी की आपकी जो है ये रहने वाली है, एसटी की, ओबीसी की, ईडब्ल्यूएस की। ये मेल कैंडिडेट्स के लिए तीन हज़ार पाँच सौ सतहत्तर टोटल रहेगी और ये फीमेल कैंडिडेट्स के लिए छः सौ इकतीस सौ पोस्ट है, वो फीमेल कैंडिडेट्स के लिए और चार सौ बीस जो है एक्स सर्विस में रहेगी। तो बयालीस सौ के करीब जो टोटल पोस्ट है उनमें से चार सौ बीस आप इनकी इनकी भी इंक्लूड रहती है एक्स सर्विसमैन की भी। तो इस हिसाब से आपकी पोस्ट जो है डिवाइड कर रखी है और आपको मेडिकल स्टैंडर्ड वगैरह का सारा कुछ बताई है। ऐसा है दोनों का बी वन मेडिकल है। अगर आप इसमें टेंथ पास हो तो आप कांस्टेबल के लिए अप्लाई कर सकते हो और किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से। और जो भी दिव्यांग कैंडिडेट्स वगैरह होते हैं वो इसमें सूटेबल नहीं पाए जाते हैं, वो इसके लिए एलिजिबल नहीं है। तो ये कुछ जानकारी थी, आपको पता रखना चाहिए। और फॉर्म भरते टाइम आपको बहुत सारी सावधानियाँ पे रखनी होती है। छोटी छोटी गलतियों की वजह से कई बार फॉर्म यहाँ पर रिजेक्ट हो जाते हैं और कई बार ऐसा भी हुआ कि फाइनल सिलेक्शन होने के बाद में कई सारे छात्रों को बाहर होना पड़ा है। जैसे कि पिछली कई सारी भर्तियों में देखा है, ग्रुप डी है, एनटीपीसी वगैरह में, तो फाइनल सिलेक्शन हो गया और उन्होंने फॉर्म में कुछ गलतियाँ वगैरह की थी जिनकी वजह से उनको वहाँ पर बाहर कर दिया गया था। तो ऐसा आपको नहीं करना है, फॉर्म को बड़ी बारीकी से भरना है, सही से भरना है, जल्दबाजी नहीं करना है। और मैं एक दोबारा से वीडियो बनाऊंगा कि आपको जो मेजर गलतियाँ होती है, जो मेनली क्या क्या कॉमन गलतियाँ करते हैं छात्र, वैसी गलतियाँ आपको नहीं करनी है। सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह आपको जो notification वगैरह दे रखा है उसी फॉर्मेट में आपको बनवाना है। इस हिसाब से आपको फॉर्म यहाँ पे अच्छे से भरना है। ये कुछ जानकारी थी, आपको पता होना चाहिए। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ उसे जरूर करें। Thank you.